कर दो टुब आपके आप सब काफ लिए अच्छे होंगे तो अभी जो है शबैं के सारे 11 पच्छुके हैं और मैं जो आ गई हैं किचन में तो मैंने अब जो है जो है अज मैं बना दे हूं कड़ी ओर चावल तो कड़ी में तो चल बनाई थी उसमें चोका लगाना है उरद मैंने बनने के लिए रगती हैं क्योंकि कड़ी के साथ जो है उरद का जो मेल होता है वो काफी ज्यादा अच्छा लगता है हमारे हां तो काफी खाय जाते हैं करी उरद चावल एक साथ तो अभी जो है बस मैं आगी थी किचन में लंच मैंने का इतना जो है उरद को जो उबलने में टाइम भी लगता है काफी आर्धा से फॉन घंटा लग जाता है तो मैंने का रख देती हूं उसके पीट में मैं अपने अधर काम कर लूँगी और आज मैंने यह वाली टी-शर्ट पहनी है नई आई वह आपको दिखाई दे इस पर यह से डिटेलिंग दी हुई है और यह मैंने एमेजोन से परचेज की है मैक्स की है काफी अच्छी है कपड़ा काफी सोफ्ट है और काफी डीजनेबल प्राइज में मुझे मिल गई क्योंकि मेरी जित्तेवी घर पहनने वाली टी-शर्ट थी ना सारी बेकार हो गई थी तो चल चुकिन हो गही है और मतल्य त्टेन के आने की जो है दस तक सी आ गई है तो काफी अच्छा लग रा है वैधर भी मन भीका भी आ और आज म Spencer पएनके ऊच्छी लग राए ब्लेकक लर की मिस्क कमिफ है ब्लेक निगा देस्क्रिप्शम बोक्स में डाल दूंगे आप चैक कर सकते हैं कढ़ी कल तो इसमें जो चोका लगाना है और ये मैंने भी इमली निकाल कर रखिये क्योंकि मैं इसके आज मिठी वाली चत्री बनाने वाली हूं और मेरा काफी दिनों से जो है चाट खाने का मन करता था तो देखते हैं घर बनाती हूं या फिर ओनलाइन जो गोल्गप पे नहीं आते हैं वो मगाती हूं देखते हैं तो भी तो इसमें को जो है बिगो कर रखूंगी तो पानी गरम कर लेती हैं तो फ्रेंस बस यहां पर जो है मैं इमली को जलल दी इनके जो छिलके हैं को तार दूँगी और जो इसके अंदर से पल्प निकलेगा उसको मैं भीखो कर रब दूँगी गरम पानी में तो यह इमली मैंने बिग बास्किर से परचेस की थी और यह 200 ग्राम के करीब इमली थी त अब बस मेरा पानी बी करम है तो मैं इसे पानी में डालकर रग दूँगी और इसे इसी प्लेट से धब के छोड़ दूगी तो सामता की अच्छे से जो है पानी में घुल जाएगी उसके बाद में इमली रेडी करूँगी और यह हमारा यहां पर जो है लंच रेडी हो चु क्योंकि डुगु अब सिर्फ इसी टाइम मिल्क पीता है तो मैं इस टाइम उसे मिल्क दे दूँगी और उसके बाद जो है अपनी चाय के और एडी बाद मैं बस यहां पर साथ के साथ अपनी चाय भी बना रहे हूं और आज कल जो है चाय में अध्रक काफी ज्यादा अच्छा लगता है वैसे तो इस बार जो है पूरा सीजन ही अध्रक की चाय पी है इस कोरोना की वज़े से जब ज्यादा गर्मी हुए तब ही जो है अग्नोर की है और आज मेरे हस्बिन का मन था वो जो रेडी मेर चीप सा अनका खाने का तो मैं बस उन्हें यहाँ पर प्राई कर रही हूं और आप सोच रहे होंगे कि में इतने छोटे से इस बर्तर में कैसे लोगि तो वह मैं आपको आगे बताऊंगी तो मैं जो है फ्राइक कर दी ती इसीपीच अमीजों जो जो है प्रोडुक्त आ गया था तो मैं उसे लेने चली गई थी और उसके बाद मैं यहां पर अच्छे से हैंड वोश कर लूँगी और उस प्रोड़क्ट को मैंने क्वारंटाइन में रख दिया है और हैंड वोश करने के बाद मैं चिप्स को फ्राई करने आ जाओंगी तो दूसरी साइर चाय भी जो है बोईल ह जाती है तो मैं जैसे कि आप सबको पता हिए रिफाइन में यह सब चीजे जो है फ्राई की जाती है तो मैं एक बार यूज कि होवा फ्राइन दुबारा यूज नहीं करती हूं तो इसलिए मैं इन चिप्स को ऐसे ही फ्राई करती हूं और बद देखिए यहां पर मेरे चाइपी पीएंगे और चिप्स को एंजोय करेंगे तो आप भी आजाईए चाइपीने और चिप्स खाने तो चाइपीते पीते जो है साम हो गई थी बिल्कुल और मैंने जो इमली भूगो के रखी थी दुपैर में वह भी अच्छे से जो है फूल गई ती गरम पानी में तो अब मैं यहाँ पर इसे रेडी करूँगी और आप में से बताईएगा कि किस-किस ने ये चटनी साधी से पहले बनाई है, मैंने तो साधी से पहले कभी नहीं बनाई थी, तो मुझे वो दिन याद आते हैं, जब साधी से पहले किसी भी चीज की जिम्मेदारी नहीं होती ह वो एक लड़की को एक बहु कितनी जल्दी बना देती हैं, मतब एक लड़की जो अपने घर में हर काम को लेकर इतनी बेफिक्र रहती थी, लेकिन जिम्मेदारी आते ही वो इतनी जो है रेस्पोंसिबल हो जाती है, हर चीज के लिए अपनी ग्रष्टी को संभाल लेती है, तो काफी अच्छा लगता है ये सब देखकर, कि जिम्मेदारी आने पर एक जो बेटी है वो खुद को एक अच्छी बहु साबित करती है, तो बस यहाँ पर जो है मैं अब चटनी बनाने के तयारी करने लेगी हैं, तो मैंने बहुत थोड़ा सा ओईल लिया है, उसमें जीर अब यहाँ पर चला कर अच्छे से मैल्ट होने दूंगी, उसके बाद जो है मैंने सोचा कि यह पक रहा है तो मैं अपनी डिनर की प्रिप्रेशन भी कर लेती हूं, तो डिनर सिर्फ मैं और डुगू ही करते हैं, मेरे हजबन डिनर नहीं करते हैं, तो बस दोनों के लिए ही सबची बनारी हूं, क्योंकि आप सोचेंगे कि इतने छोटा सा बैंगन बना रहे हो, तो बस इसलिए क्योंकि हम दोनों ही खाते हैं, तो अब मैंने जो मेरे गुड़ था वो मैल्ट हो गया, तो मैं इसमें मसाले आड़ कर दी हूं, जैसे लाल मिर्च पाउडर, जीरा इस चटनी में, तो बस साई चीज़ा डालती हैं, और अब मैं डालने हूं, इसमें मेवे, तो मैं यहां पर काजू और किसमी से अड़ कर रही हूं, अकर आपके पास छुआ रहे हों, तो गाइस चुआरे याड़ कीजिए, इसमें कट करके, वो बहुत जादा अच्छे सब डल चुका है, तो अब मुझे से लगभग 15-20 मिनट पकाना है, तो दूसी साइड बस मैं यहां आपने डिनर की प्रेप्रेशन कर रही हूं, यहां पर सबजी बना रही हूं, तो आज बैंगन आलू की सबजी बन रही है मेरे डिनर में, तो जब भी मैं बैंगन आलू ब करती हूं, उससे क्या होता है, कि सबजी का टेश्ट काफी अच्छा हो जाता है, तो बस यहां पर सबजी बी रेडी कर लूँगी, और मैंने टमाटर डाल कर जो है, मसाले बरसाले डाल कर उसे थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दिया है, तो आप देख सकते हैं कि इतने अच्छे से, यहां पर मसाला पकर रेडी हो चुका है, और एब मैं इसे जो है अच्छे से चला लूँगी, और उसके बाद मैं आलू और बैंगन को एड़ कर दूँगी, और थोड़े देर उन्हें भी इसमें मिक्स करके, ठोड़ा सा पानी डाल कर, इसे जो है पकने के लि नहीं तो यह ठंडी होने के बाद भी थोड़ी टाइट हो जाती है तो आप देख सकते हैं बस ऐसी ही क्वांटिटी आपको रखनी है तो मेरी जो चतनी है वो तो बनकर रेडी हो गई है तो हमारा डिनर वगारा सब कुछ हो गया था सारा काम कीचन वगारा का मैं जो है कर लिय हुँ उसके मतलब फेस वोस वगारा करूंगी उसे ब्रस कराऊंगी और नाइट सूट पना कर उसे सुला दूंगी उसके बाद मैं मेरे हजबन मिलक पीएंगे तो गाइस बस यही था मेरा आज का वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा अगर ज़रा सभी पसंद आया